की नवश्कार साथी हो मैं हुआ की साथ डोक्टर सट्यमकषण ऑफ हेने में आपका बहुत बहुत स्वागत हैं आज बात करने जा रहा हूं वाइव पॉस हुम्यपधिक मेंडिसिन की बारे में टीपंग तब इसका इस्तेमाल किया जाता है क्या है इसका प्राइस है और कैसे आपको लेना है ? देड न करते हैं शुरू करते हैं तो वाफ का सबसे पहले मतलब जानते हैं कि वाफ क्या होता है फाईपास मतलब इस में पंच फैस्ट रिजट है जिसको मिला करके एक होमेपेतिक कॉंबिशन बनाया गया है यह होमेपेतिक सौर्ट्स है यानि कि बायोकेमिक सौर्ट्स है जब किसी भी सौर्ट की हमारी शरीर में कमी हो जाती है और उसकी वज़े से बीमारी होती है तो इसकी शरीर में कमी को पूरा कर देते हैं अब जानते कि हमारे brain में साथ में patient में exhausted feeling मिलती है यानि कि patient का शरी ऐसे लगेगा कि बहुत जादा थाका मांदा चूर चूर हो गया है weakness मिलेगी यान की कमजोरी मिलेगी body में lack of vitality मिलेगी जो हमारी जीवनी शक्ति है उसकी भी कमी मिलेगी patient में और एनीमिया की समस्थ्य मिलेगी जिसमें RBC कम हो जाती है और हीमोग्लोबिन कम हो जाती है और एनीमिया मिलता है patient में और उसके साथ भी कमजोरी मिलती है weakness है फिर कमजोरी के कारण की तरफ बढ़े उसकता है thyroid की बिमारी हो सकती है एनीमिया हो सकता है lack of sleep यानि कि आप ठीक तरीके से सो नहीं पा रहे है depression या फिर anxiety हो सकती है vitamin B12 की deficiency हो सकती है साथ में undiagnosed diabetes हो सकती है यानि कि acid diabetes की आपकी पता ही नहीं कि आपकी शरीर में diabetes भी है तो इसमें से कुछ भी कारण हो सकता है तो आपको diagnosis कराना होगा कि आपकी शरीर में कमजोरी क्यों मिलती है बड़े 5-4 की ओर कि इसको आपको कैसे लेना है तो अगर आप adult है अगर आपकी जादा से जादा लक्षण मेंज कर रहे हैं तो दिन में तीन बार इसकी चार गोली ले सकते हैं मुह में डाल कर चूज नहीं है पानी से लेने की आवश्रक्ता नहीं होती अगर बच्चे है त अगर आप चैनल पर नहीं है तो सब्स्राइब कर लीजे इसी तरीके से होमेपाथी के बारे में एक चैनल जरूर बताएगा आपको और वीडियो पसंद आईए तो लाइक किर दीजे कोई भी सवाल है कमेंट में बता दीजे जन देते हैं कि एक नई वीडियो में कर दो कुझे तो